Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, UP LT GREAD 2018 में जितने भी क्वेश्चंस physical education से पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करा रही हूँ। यह पार्ट नंबर टू है, चालीस चालीस क्वेश्चंस के तीन पार्ट होंगे। दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स किसी भी राज्य के तैयारी कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs पर बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो क्वेश्चन है कि सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व ओलंपिक में भाग लेने के लिए किस खेल विशेषज्ञ के अधीन प्रतिभागियों को एक महीने का अभ्यास करना पड़ता था? तो किसके अधीन करना पड़ता था? हेलेनो डिकॉर्ड के अधीन करना पड़ता था। जैसे कि दोस्तों प्राचीन ओलंपिक में होता क्या था कि प्रतियोगिता के लिए भाग लेने की योग्यता क्या होता था कि वो जन्म से यूनानी हो, एमेच्योर की भागीदारी की इजाजत हो और ओलंपिक प्रतियोगिता से पूर्व वह दस माह का प्रशिक्षण प्राप्त किया हो और अंतिम जो एक माह है वह एक अंतिम एक माह तक ओलंपिक खेलों के आधिकारिक जजों की देखरेख में व्यतीत किया हो। आधिकारिक जज जो होते थे उन्हीं कहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न पुरस्कारों को कालक्रम के अनुसार क्रमबद्ध कीजिए। कौन कौन सा है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, द्रोणाचार्य पुरस्कार। इसको आपको कालक्रम के अनुसार क्रमबद्ध करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे कि मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में बनाया गया, सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय को दिया जाता है विजेता को। एंड उसके बाद अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ से प्रारंभ है। फिर उसके बाद चौथा द्रोणाचार्य पुरस्कार उन्नीस सौ पचासी से प्रारंभ है। फिर उसके बाद पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे से प्रारंभ है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निरंतर प्रगतिशील आदर्श वाक्य है। तो निरंतर प्रगतिशील आदर्श वाक्य किसका आदर्श वाक्य है दोस्तों? एशियाई खेलों का। ठीक है, ईवर फॉरवर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम शीतकालीन ओलंपिक खेल किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो किस वर्ष प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ चौबीस के फ्रांस के चेमोनिक्स के नामक स्थान पर प्रथम शीतकालीन ओलंपिक प्रारंभ हुआ। ठीक है, प्रथम शीतकालीन ओलंपिक कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ चौबीस के फ्रांस के चेमोनिक्स में। ठीक है, एंड 2018 का शीतकालीन कहाँ हुआ था? प्योंग प्योंगचांग दक्षिण कोरिया में। एंड 2022 का बीजिंग चीन में होगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1936 बर्लिन ओलंपिक खेलों में जेसी ओवेंस ने कितने स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे? तो कितने स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे 1936 में जेसी ओवेंस ने? चार स्वर्ण पदक, चार स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। किस किस इवेंट में प्राप्त किया था दोस्तों? 100 मीटर, 100 200 मीटर दौड़ में, लंबी कूद में, चार गुणे सौ मीटर रिले में इन्होंने जेसी ओवेंस ने 1936 में चार स्वर्ण पदक जीता था। एंड दोस्तों एक और है जो चार स्वर्ण पदक जीते हैं, वो पूछ सकता है आपको, जैसे कि कार्ल लुइस जो है वो यूएसए के एथलीट हैं, उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स ओलंपिक में इसी इवेंट में, इन्हीं चारों इवेंट में इन्होंने चार स्वर्ण पदक जीता है, कार्ल लुइस भी। ठीक है, कार्ल लुइस उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजल्स में और जेसी ओवेंस उन्नीस सौ छत्तीस बर्लिन जर्मनी ओलंपिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौल कपूर कमेटी ने अपना कार्य कब शुरू किया? तो इन्होंने अपना कार्य शुरू किया 1960 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान अध्ययन है, किसका अध्ययन है मनोविज्ञान? मानव व्यवहार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेनिस में फोर हैंड ड्राइव सीखने पर क्रिया टॉप स्पिन सहित फोर हैंड में रूपांतरित हो जाती है। इस प्रकार के प्रशिक्षण का स्थानांतरण किसका उदाहरण है? तो यह सकारात्मक स्थानांतरण है। जब कोई क्रिया दूसरे क्रिया को सीखने में सहायता करे तो वो सकारात्मक स्थानांतरण होगा, जो नहीं करे सहायता तो वो नकारात्मक होगा, और न सहायता करे न सहयोग करे, कोई भी प्रभाव न डाले तो वो शून्यात्मक स्थानांतरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक ने परीक्षणों के आधार पर कितने प्रकार के सीखने का नियम प्रतिपादन किया था? तो कितने प्रकार के किया था? तीन प्रकार के। कौन कौन सा? तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम। नेक्स्ट है, किस प्रकार का व्यक्तित्व स्वभाव से स्पर्धाशील नहीं होता है? तो किस प्रकार का? टाइप डी का व्यक्तित्व स्पर्धाशील नहीं होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है। टाइप ए जो है वो स्वभाव से सर्वाधिक स्पर्धाशील होता है, फिर टाइप बी आता है, फिर टाइप डी जो होता है वो स्वभाव से जड़ता में विश्वास करता है तथा पूर्व स्थापित मान्यताओं व विचारों में किसी परिवर्तन का इच्छुक नहीं होता है। इस व्यक्तित्व वाले व्यक्ति प्रायः चिंता, चिड़चिड़ापन व निराशा जैसे नकारात्मकता से ग्रसित होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल मनोविज्ञान मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के कौशल की बढ़ोतरी के सभी स्तरों पर खेलों तथा शारीरिक क्रियाओं में लागू होने का अध्ययन है। यह कथन किसका है? तो जॉन लाउथर का यह कथन है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूलर एंडरसन प्लेबैक मेथड किस प्रकार के टूर्नामेंट का उदाहरण है? तो यह मेथड दोस्तों नॉकआउट टूर्नामेंट का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रासायनिक संगठन के आधार पर कार्बोहाइड्रेट को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? तीन श्रेणियों में। कौन कौन से? मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड। मोनोसैकेराइड जो है शर्करा यानी ग्लूकोज का एक अणु से मिलकर बना होता है। डाइसैकेराइड शर्करा का दो अणु पाया जाता है और पॉलीसैकेराइड में शर्करा के दो से अधिक अणु पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, प्रत्येक व्यक्ति की संहति का लगभग निन्यानवे परसेंट छह तत्वों से बना होता है, अर्थात कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन। और कौन से तीन तत्व हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस और calcium. Option number A correct होगा। यानी कौन कौन से छह तत्व हैं जिससे हमारा शरीर प्रत्येक व्यक्ति की संहति बना होता है? Carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, phosphorus, calcium. Next है, शरीर के लिए अनिवार्य अमीनो अम्ल कौन सा है? तो इसमें से कौन सा है दोस्तों? लाइसिन है अनिवार्य अमीनो अम्ल। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों जो हमारा प्रोटीन होता है यानी अमीनो अम्ल होता है वो हमारे शरीर में 20 से 22 अमीनो एसिड पाए जाते हैं, जो 9 आवश्यक अमीनो एसिड होता है जो हम भोजन से प्राप्त करते हैं, और 13 अनावश्यक अमीनो अम्ल होता है जो हमारे शरीर में स्वयं निर्माण होता है। जो आवश्यक अमीनो अम्ल है जो 9 अमीनो अम्ल होते हैं, जैसे कि leucine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, valine, tryptophan, histidine. And दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पदार्थ शरीर का संतुलन बनाने में मदद करता है? तो कौन सा पदार्थ? एंडोलिम्फ। हमारे कान में एंडोलिम्फ नामक तरल पदार्थ पाया जाता है जो हमारे शरीर में शरीर का संतुलन बनाने में कार्य करता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थि में कौन सा लवण सबसे अधिक पाया जाता है? जैसा कि आप सबको पता है, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हो चुका है, कैल्शियम फॉस्फेट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर के किस कोशिकांग को ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है? तो किसको यातायात प्रबंधक यानी कि ट्रैफिक पुलिस के नाम से जाना जाता है हमारे कोशिकांग में? गोल्जी काय को। यानी यह क्या करता है, पोषक तत्वों को जहां पे जिस स्थान पे जरूरत पड़ती है शरीर के वहां वहां भेजता है, इसलिए इसको ट्रैफिक पुलिस बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीलियक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो यह विटामिन डी की कमी से होता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंडे में किस प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ही गलत दिया है, जो कि अंडे में एल्ब्यूमिन पाया जाता है, अंडे के सफेद भाग में एल्ब्यूमिन पाया जाता है और अंडे की पीला वाले भाग में वाइटेलिन पाया जाता है। यहाँ ग्लोब्यूलिन ऑप्शन दिया है, केसिन तो दूध को पचाने में मदद करता है और ग्लूटेन गेहूं में पाया जाता है, जबकि यहाँ पे ऑप्शन गलत है दोस्तों। यहाँ पे आपका हो जाएगा अंडे में किस प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है, एल्ब्यूमिन पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा के अध्यापकों को जब वे गति से संबंधित किसी क्रिया का शिक्षण कराते हैं तो किस प्रकार का ज्ञान होना चाहिए? शक्ति का उत्पन्न होना, शक्ति का प्रयोग होना, शक्ति का अवशोषण, उपयुक्त सभी। तो इन सभी का ज्ञान होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमस्ट्रिंग कर्ल किस लीवर का उदाहरण है? जैसा कि दोस्तों हेमस्ट्रिंग कर्ल जो है तृतीय प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है। तृतीय प्रकार के उत्तोलक में बल यानी फोर्स बीच में होता है एक्सिस और रेसिस्टेंस के। तृतीय प्रकार के उत्तोलक को गति का उत्तोलक कहते हैं। और तृतीय प्रकार के उत्तोलक में थाई फ्लेक्शन, हेमस्ट्रिंग कर्ल, घुटने का मुड़ना, सीटअप, हाथ को ऊपर उठाना, आर्म फ्लेक्शन आदि उदाहरण हमारे शरीर में होते हैं। उत्तोलक दोस्तों जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि उत्तोलक तीन प्रकार का होता है। प्रथम प्रकार का उत्तोलक जिसे संतुलन का लीवर कहते हैं, जिसमें एक्सिस बीच में होता है। द्वितीय प्रकार का उत्तोलक जिसे बल का लीवर कहते हैं, जिसमें रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होता है। और तृतीय प्रकार के उत्तोलक को गति का लीवर कहते हैं, जिसमें फोर्स यानी बल बीच में होता है। इसका मैंने ट्रिक कई वीडियो में बताया है कि आप एफ ए आर लिखिए और नीचे तीन सौ बारह लिखिए, यानी एक के नीचे एक है, यानी कि प्रथम प्रकार के उत्तोलक में एक्सिस बीच में होगा। आर के नीचे टू है, यानी दूसरी प्रकार के उत्तोलक में रेसिस्टेंस यानी भार बीच में होगा। एंड एफ के नीचे थ्री है, यानी कि तृतीय प्रकार के उत्तोलक में फोर्स यानी बल बीच में होगा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुश्ती में विरोधी को ऊपर उठाना न्यूटन के किस गति नियम का उदाहरण है? तो यह न्यूटन के प्रथम नियम जड़ता का नियम का उदाहरण है। जैसा कि दोस्तों न्यूटन ने तीन नियम दिया है, कौन कौन से नियम? प्रथम नियम जड़त्व का नियम, द्वितीय नियम संवेग का नियम या त्वरण का नियम, और तृतीय नियम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तैराक शरीर की ऊष्मा को पानी में किस प्रक्रिया के तहत छोड़ते हैं? तो किस प्रक्रिया के तहत छोड़ते हैं? चालन प्रक्रिया के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संधि के साइनोवियल नामक तरल पदार्थ वाले स्थान के पास सूजन आ जाए तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे साइनोवाइटिस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मालिश की एफिलरेज तकनीक है। तो मालिश की एफिलरेज तकनीक क्या है? सहलाने की हस्तकौशल विधि यानी stroking manipulation. Option number A यहाँ पे सही होगा। यानी कि सहलाने की हस्तकौशल विधि स्ट्रोकिंग मैनिपुलेशन दो प्रकार का होता है, एफेलुरेज और स्ट्रोकिंग। एफेलुरेज जो दूर से हृदय की तरफ मसाज किया जाता है। जैसे कि दोस्तों मसाज यानी जो मालिश है वह चार प्रकार का होता है, stroking, pressure, percussion, shaking. Stroking यानी सहलाना, प्रेशर यानी दबाना, परक्यूजन थपथपाना, शेकिंग यानी मिलाना यानी झकझोरना। ये चार प्रकार के मालिश होते हैं। इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया है, उस वीडियो को आप खेल चिकित्सा के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्मरण शक्ति बढ़ाने हेतु कौन सा आसन महत्वपूर्ण है? तो कौन सा आसन है महत्वपूर्ण स्मरण शक्ति को बढ़ाने के लिए? Padmasana. Option number D correct है। नेक्स्ट है, मानक धावन पथ में 200 मीटर स्प्रिंट के लिए पांचवा स्ट्रैगर शुरुआती लाइन से कितनी दूरी पर लगाया जाता है? तो पांचवा स्ट्रैगर शुरुआती लाइन से कितनी दूरी पर लगाया जाता है? तो पंद्रह दशमलव जीरो टू मीटर की दूरी पर लगाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों इसमें मैंने ट्रिक बताया था एथलेटिक वाले वीडियो में कि यदि फुल स्ट्रैगर पूछेगा तो फुल स्ट्रैगर पूछे 400 मीटर दौड़, 400 मीटर ट्रैक को फुल स्ट्रैगर कहते हैं और 200 मीटर के ट्रैक को हाफ स्ट्रैगर कहते हैं।
यानी कि अगर फुल स्ट्राइकर पूछेगा तो उसके लिए जैसे कि दोनों 200 मीटर 400 मीटर दोनों के ट्रैक में जो पहला लाइन होता है उसकी पहले लाइन की दूरी जो है जीरो जीरो होता है दोनों का। 400 मीटर के दौड़ में 400 मीटर के स्ट्राइकर में पहला लाइन आप जीरो जीरो रखेंगे, दूसरा सात दशमलव जीरो चार मीटर, और उसमें हर बार सात दशमलव छः सात जोड़ते जाएंगे तो उसके अगले वाले लेन का दूरी पता लग जाएगा। अगर 200 मीटर स्ट्राइकर का पूछा है तो पहला लाइन जीरो जीरो होगा, उसके बाद दूसरा जो होगा तीन दशमलव पाँच दो मीटर होगा, और उसी में आप तीन दशमलव आठ चार हर बार जोड़ते जाएंगे तो अगले लाइन की शुरुआत लाइन का दूरी पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तैराकी के तालाब के पानी का तापमान होना चाहिए, कितना होना चाहिए? 24 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस ओलंपिक में रिदमिक जिम्नास्टिक को शामिल किया गया था? तो उन्नीस सौ चौरासी लॉस एंजलिस में। आर्टिस्टिक जिम्नास्टिक को कब शामिल किया गया था? अठारह सौ छियानवे एथेंस ओलंपिक में ही, जब शुरुआत किया गया था ओलंपिक का तभी से। नेक्स्ट है शारीरिक पुष्टि यानी कंपोनेंट ऑफ फिजिकल फिटनेस का अंग है शक्ति, गति, लचक सभी, यानी शक्ति, गति, लचक ये तीनों है कंपोनेंट ऑफ फिजिकल फिटनेस, शारीरिक पुष्टि के भाग। ऑप्शन नंबर डी सभी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेसो चक्र प्रशिक्षण की अवधि है, तो मेसो चक्र प्रशिक्षण की अवधि कितना होता है दोस्तों? तीन से छह सप्ताह, यानी प्रशिक्षण चक्र तीन होते हैं, मैक्रो चक्र, मेसो चक्र और माइक्रो चक्र। जो मैक्रो चक्र होता है वो सबसे बड़ा चक्र होता है और मैक्रो चक्र सबसे बड़ा चक्र होता है जो तीन से बारह माह का होता है, ठीक है। मैक्रो चक्र जो है कितना होता है? तीन से बारह माह का होता है, यानी एक साल का या तीन सौ पैंसठ दिन भी बोल सकते हैं और बावन सप्ताह भी, जिसे ट्रेनिंग योजना चक्र भी बोला जाता है माइक्रो चक्र को। एंड दूसरा चक्र होता है मीजो चक्र, जो तीन से छह सप्ताह का यानी डेढ़ माह का यानी तीस से पैंतालीस दिन का होता है, जिसे मध्यम चक्र या मासिक ट्रेनिंग चक्र या अवस्थन चक्र भी बोला जाता है। तीसरा चक्र होता है माइक्रो चक्र, जो सूक्ष्म अवधि चक्र या साप्ताहिक योजना भी बोला जाता है। यह सबसे छोटा चक्र होता है, तीन से दस दिन का यानी कि एक सप्ताह का यह होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लचक की माप हेतु किया जाने वाला परीक्षण है। तो लचकता माप हेतु कौन सा प्रशिक्षण परीक्षण है? TG test. Option number C correct है। नेक्स्ट है आफर्ड का पूरा नाम है। इसका पूरा नाम है American Alliance for Health Physical Education Recreation and Dance. Next question है, हार्वर्ड स्टेप परीक्षण विकसित किया गया था किसके द्वारा दोस्तों? ब्रोहा तथा अन्य द्वारा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, गति मापन सर्वोत्तम रूप से किया जा सकता है। तो दोस्तों 50 गज दौड़ से सबसे सर्वोत्तम रूप से किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल प्रशिक्षण में समयबद्धता से निम्न में से कौन सा संबंधित नहीं है? मैक्रोसाइकिल, मेसोसाइकिल, माइक्रोसाइकिल, मायोसाइकिल। तो इसमें दोस्तों मैक्रोसाइकिल, मेजोसाइकिल एंड माइक्रोसाइकिल तीनों समयबद्धता से रिलेटेड है, लेकिन मायोसाइकिल रिलेटेड नहीं है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, प्लायोमेट्रिक ट्रेनिंग किसको विकसित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? दोस्तों कई बार पूछा जा चुका है, यह विस्फोटक शक्ति को विकसित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा परीक्षण हृदय वाहिका सहिष्णु क्षमता का मापन करता है? यानी कि कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को कौन मापता है? टोटल पल्स अनुपात परीक्षण, हार्वर्ड स्टेप परीक्षण, रन वॉक परीक्षण। इसमें से तीनों हा, तीनों परीक्षण हृदय वाहिका सहिष्णु क्षमता यानी कि कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस का मापन करता है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राचीन ओलंपिक खेलों को किस वर्ष प्रतिबंधित कर दिया गया? तो इसको तीन सौ चौरानवे ईस्वी में रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस ने प्रतिबंध इस पर लगा दिया था। तो तीन सौ चौरानवे ईस्वी यहाँ पे सही होगा। किसने लगाया था? रोम के तत्कालीन सम्राट थियोडोसियस प्रथम ने। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे और 40 क्वेश्चन बच्चे हैं वो नेक्स्ट पार्ट में यानी थर्ड पार्ट में होगा। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।